कभी कुछ ऐसी बातें हो जाती हैं कि आदमी थोड़ा विचलित हो जाता है, लेकिन तीन चार पाँच दिन में ये सारा चीज़ जो है सामान्य हो। दो तीन पार्टियां हैं घर में तो छोटी छोटी बात पे तकरार होती रहती है, लेकिन ऐसा कोई बड़ा मुद्दा नहीं है।
जी।
एक दो तीन दिन में ये सारा मामला सुलझ जाएगा। विपक्ष की जो भी पार्टियां हैं उनका काम ही रहता है कि ऑफर देना, तो ऑफर से विचलित होने वाले नीतीश जी नहीं हैं।
जी। जी।
उनको मालूम है कि सही सम्मान के साथ अगर कहीं कोई दल है तो BJP है, जहाँ उनके साथ गठबंधन।
जी। जी।
लालू यादव आज के डेट में जेल में है, तो सारा जो ये जो किया गया था घोटाला का उजागर सब चीज़ नीतीश जी की।
जी। नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार में क्या एनडीए के अंदर सब कुछ सही नहीं चल रहा है, क्योंकि लगातार नीतीश कुमार और भाजपा दोनों के बीच में जो कह सकते हैं बोल है वो बदली बदली नजर आ रही है। हमारे साथ हैं BJP के सांसद अजय निषाद, जिनसे जानेंगे कि क्या एनडीए में सब कुछ सही नहीं चल रहा है, नीतीश कुमार का चेहरा पसंद नहीं है। सर, जिस तरीके से जो खबरें आ रही है, जो माहौल बना हुआ बिहार में कि BJP और जदयू के बीच में सब कुछ सही नहीं है।
नहीं, सब कुछ ठीक है। थोड़ा मोड़ा सा जो मामला है, जो अरुणाचल प्रदेश में जो छः जदयू के विधायक थे वो BJP ज्वाइन कर लिए हैं, उसी के लेके थोड़ा सा रार बढ़ा हुआ है, लेकिन ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम लोग का जो गठबंधन है वो बिहार में है और बिहार के बाहर जो भी पार्टियां हैं, चाहे जदयू हैं चाहे BJP हो, उनका आपसी कोई गठबंधन बिहार के बाहर नहीं है।
जी। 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 हम्म, जी।
तो सब लोग अपने अपने स्वतंत्र हैं। जैसा कि बड़ा बड़ा आपका बयान आ रहा है कि नीतीश जी भी बोल रहे हैं कि हम बंगाल में भी जदयू का कैंडिडेट उतारेंगे, तो बिहार के बाहर गठबंधन नहीं है इसलिए उतार सकते हैं।
जी। हम्म, जी।
वो सब जगह अपनी अपनी स्वतंत्रता है, वो कर सकते हैं।
नीतीश को नीतीश कुमार के को लेकर के अब महागठबंधन से भी ऑफर आ रहा है कि आप महागठबंधन में आइए, मुख्यमंत्री बनिए, हम आपको पीएम प्रोजेक्ट तैयार करेंगे 2024 के लिए।
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। नीतीश जी बहुत लंबे समय तक आरजेडी गठबंधन से ए, मतलब ए, के विपक्ष में मतलब लगातार ए, ये करके उसको अथी में क्या बोलते हैं उसको खिलाफ माहौल बना के सत्ता में आए हैं।
जी। जी।
बहुत संघर्ष, कड़ा संघर्ष किए, लंबी लड़ाई भी लड़े, लालू यादव पर एफआईआर भी हुआ, लालू यादव आज के डेट में जेल में है, तो सारा जो ये जो किया गया था घोटाला का उजागर सब चीज़ नीतीश जी की तरफ से किया गया था और एक लंबी लड़ाई लड़के ये सत्ता में वापस आए और पहली बार 2005 में एनडीए के गठबंधन के तहत में चुनाव लड़े और सत्ता में आए।
जी। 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 जी।
उसके बाद बीच में थोड़ी समय के लिए पता नहीं क्या कारण हुआ, वो आरजेडी गठबंधन में चले गए, लेकिन वहाँ दो ढाई साल में ही असहज महसूस करने लगे, वापस फिर ये अपना एनडीए गठबंधन में आ गए हैं। और हमको कहीं नहीं लगता है कि यहाँ कोई दिक्कत है। मान लीजिए दो तीन पार्टियां हैं घर में तो छोटी छोटी बात पे तकरार होती रहती है, लेकिन ऐसा कोई बड़ा मुद्दा नहीं है।
जी।
एक दो तीन दिन में ये सारा मामला सुलझ जाएगा।
विपक्ष की जो भी पार्टियां हैं उनका काम ही रहता है कि ऑफर देना, तो ऑफर से विचलित होने वाले नीतीश जी नहीं हैं।
जी। जी।
उनको मालूम है कि सही सम्मान के साथ अगर कहीं कोई दल है तो BJP है, जहां उनके साथ गठबंधन है।
जी। जी। उन्होंने कुछ दिन पहले कहा कि हम चुनाव के बाद मुख्यमंत्री बनना नहीं चाहते थे, BJP ने ज़बरदस्ती, और उन्होंने कहा कि आप बनिए, जिम्मेदारी दी गई नीतीश कुमार के ऊपर। क्या उसी समय से कुछ तल्ख चल रही है दोनों के बीच में सर?
नहीं, देखिए, चुनाव के पहले गठबंधन घोषणा होने के पहले माननीय हमारे गृह गृह मंत्री जी ने स्पष्ट रूप से कहा था कि नीतीश जी ही बिहार के मुख्यमंत्री के चेहरा होंगे।
जी।
ऐसा नहीं है कि चुनाव के बाद उनको मुख्यमंत्री बनाया गया, चुनाव के पहले बोला गया है, ये भी बोला गया है कि अगर BJP ज़्यादा सीट भी लाती है, जदयू का सीट कम भी होता है, तब भी, भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही बनेंगे।
जी। जी। जी।
तो हम लोग का एजेंडा मुख्यमंत्री पर पूरा क्लियर था और उसी एजेंडा के तहत में मुख्यमंत्री बने हैं और कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं है।
जी। जी।
कभी-कभी कुछ ऐसी बातें हो जाती है कि आदमी थोड़ा विचलित हो जाता है, लेकिन तीन चार पाँच दिन में ये सारा चीज़ जो है सामान्य हो जाएगा।
यानी कि सर एक अंतिम प्रश्न है, जानना चाहते हैं कि पूरा ये जो नई एनडीए है जिसमें जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी है, क्या पूरे पाँच साल तक सरकार चलेगी बिहार में?
नहीं, एकदम चलेगी, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जिस तरह से हम लोग का गठबंधन है बहुत मजबूत है।
जी।
ये ज़रूर है कि आंकड़ा जो है वो ज़्यादा लंबा गैप नहीं है, दस बारह विधायक अगर इधर से उधर हो जाएंगे तो फिर स्थितियां बदल जाएगी, लेकिन हमको कहीं नहीं लगता है कि कोई दिक्कत है।
जी। जी।
जीतन राम मांझी भी सुलझे हुए लोग हैं, मुकेश जी भी सुलझे हुए लोग हैं, वो भी यूपीए गठबंधन तोड़ के आए हैं, तो कहीं ना कहीं हम लोग के साथ उनको लग रहा है कि रहने में, साथ रहने में फ़ायदा है तो और मजबूती भी है, तो इसी तरह है, सरकार पूरे पाँच साल चलेगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं।
जी। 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 चलिए शुक्रिया sir, thank you.
Thank you.